Welcome in RSK Maths Monitor chapter हमारा third playing with numbers exercise 3.5 sum number first करेंगे। स्टेटमेंट देंगे ट्रू या फॉल्स, यानी सही या गलत है हमारा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का A part, if a number is divisible by, यदि कोई नंबर थ्री से डिवाइड, जैसे हमारे पास सिक्स नाइन ट्वेल्व, ये सभी के सभी नंबर हमारे पास थ्री से डिवाइड होते हैं। आगे क्वेश्चन है, it must be divisible by, must होता है कंपल्सन, जरूरी है, डिविजिबल बाय नाइन, क्या वो नाइन से भी डिवाइड होगा? देखो नाइन से ये डिवाइड हो सकता है, नाइन से ये डिवाइड नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। तो हमारा अब इसने कहा कि it must be divisible by nine, अगर वो थ्री से डिवाइड होता है तो वो नाइन से भी जरूर डिवाइड होगा। इस स्टेटमेंट है, लेकिन ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, क्योंकि हमारे पास अब थ्री से तो सिक्स भी डिवाइड होता है, ट्वेल्व भी डिवाइड होता है, लेकिन नाइन न तो सिक्स को डिवाइड करता है न ट्वेल्व को। तो हमारे पास इसका आंसर हुआ फॉल्स, क्योंकि हमारे पास ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। अब second B part, if a number is divisible by nine, अब नाइन से हमेशा नाइन के मल्टीपल ही डिविजिबल होंगे, eighteen, twenty seven, thirty six, forty five, ये सभी के सभी नंबर नाइन से डिविजिबल होंगे। अब हमारे पास it must be divisible by three, वो थ्री से भी डिवाइड होंगे। अब थ्री नाइन को डिवाइड करता है तो इसके सभी मल्टीपल को भी डिवाइड करेगा। तो ये हमारे पास, ये हमारे पास स्टेटमेंट है ट्रू, सही। अगर नाइन से डिवाइड होते हैं तो वो थ्री से भी डिविजिबल होंगे। अब हमारा सी पार्ट है, a number is divisible by eighteen, eighteen से डिवाइड होता है। It is, if it is divisible by both three and six, अगर दोनों वो थ्री और सिक्स से दोनों से डिवाइड होता है। थ्री और सिक्स का दोनों के दोनों को प्राइम नहीं है। अगर दोनों नंबर को प्राइम हो, जैसे हमारे पास थ्री और फोर को प्राइम है, यानी इनमें एच सी एफ, इनमें कुछ भी कॉमन नहीं है वन के अलावा, तो वो नंबर होते हैं हमारे को प्राइम। अब ये दोनों में थ्री कॉमन है, क्योंकि ये भी थ्री से डिवाइड होता है और ये भी थ्री से डिवाइड होता है, दोनों में थ्री कॉमन है, ये को प्राइम नहीं है। को प्राइम नंबर की मल्टीपल ही हमेशा थ्री फोर ज़ ट्वेल्व, यानी अगर को प्राइम होते तो उनकी मल्टीप्लाई हमारे पास सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन होती, तब हमारे पास वो डिविजिबल होता। तो ये हमारे पास क्या आया, फॉल्स, हमारा ये आंसर फॉल्स है। को प्राइम नंबर की मल्टीप्लाई हमेशा अगर डिवाइड करेगी दोनों को, यानी इनका एलसीएम, इनका एलसीएम सिक्स है, सिक्स, और लेकिन इनका एलसीएम अगर एटीन होता तभी हमारे पास वो एटीन से डिविजिबल होता। जैसे हमारे पास लास्ट पार्ट डी पार्ट में देखो, if a number is divisible by nine and ten, कोई नंबर नाइन से भी डिवाइड होता है, टेन से भी। अब ये दोनों नंबर को प्राइम है, को प्राइम यानी इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है वन के अलावा, तो इनकी मल्टीप्लाई नाइन टेन जा नाइन्टी, अगर कोई नंबर नाइन से और टेन दोनों से डिवाइड होता है तो वो नाइन्टी से भी डिवाइड होगा, उनकी मल्टीप्लाई से डिवाइड होगा। तो हमारे पास ये क्या, then it must be divisible by ninety. तो ये हमारे पास क्या हुआ, ट्रू, क्योंकि जब को प्राइम नंबर का मल्टीपल ही हमेशा उनको डिवाइड करने वाले नंबर से डिवाइड करेगा। अब हमारे पास ई पार्ट है, if two numbers are co prime, दो नंबर को प्राइम है, जैसे हमारे पास थ्री और फोर को प्राइम है, अब हमारे पास ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव, यानी जो कॉन्टिन्यू काउंटिंग होती है वो हमारे को प्राइम नंबर ही होते हैं, क्योंकि उनमें एच सी एफ वन होता है, मेन कॉमन हमारे पास मेन वन के अलावा कुछ भी कॉमन नहीं होता उनमें। तो अब इसने कहा है कि हमारे पास at least one of must be prime, उनमें से कम से कम एक प्राइम नंबर होगा। देखो यहाँ तो प्राइम है, लेकिन यहाँ पे दोनों के दोनों हमारे पास क्या है, कंपोजिट नंबर है। ट्वेंटी फोर भी किसी और से डिवाइड होता है, फोर से, सिक्स से, फाइव, ट्वेंटी फाइव भी फाइव से होता है, ट्वेंटी फाइव से होता है। तो ये हमारे कंपोजिट नंबर है। उसने कहा कि एटलीस्ट कम से कम एक प्राइम नंबर होगा। तो ये हमारे पास क्या हुआ, यहाँ तो दोनों को प्राइम आ गए, सॉरी कंपोजिट नंबर आ गए, लेकिन उसने कहा था एक प्राइम होना चाहिए, at least one must be prime. तो ये हमारे पास आंसर हुआ फॉल्स, दोनों के दोनों को प्राइम नेसेसरी नहीं है, को प्राइम है नंबर्स, एक उनमें से प्राइम हो कंपोजिट हो। अब हमारे पास एफ पार्ट, एफ पार्ट के अंदर all number are divisible by four, four से डिवाइड होते हैं, फोर से डिवाइड होते हैं, फोर इससे फोर के जो मल्टीपल हैं वो फोर से ही डिवाइड होंगे, सिक्सटीन, ट्वेंटी, ये सभी के सभी फोर से डिवाइड होंगे। Must be divisible by eight, वो एट से भी डिवाइड होंगे। अब ये फोर से डिवाइड होने वाला नंबर है, अब एट, एट फोर को डिवाइड नहीं करेगा, एट इससे डिवाइड करता है, अब ये डिवाइड नहीं होगा एट से, ये डिवाइड नहीं होगा एट से, हमारे पास ये डिवाइड नहीं होगा। यानी जिन नंबर्स को फोर डिवाइड करता है उनको एट डिवाइड नहीं करेगा, ये कंपलसरी नहीं है। तो ये हमारे पास क्या हुआ, फॉल्स। नेक्स्ट हमारे पास है all number which are divisible by eight, eight से डिवाइड होने नंबर, अब एट से हमारे पास एट के मल्टीपल एट से डिवाइड होंगे, इस तरह से हमारे पास ये एट के मल्टीपल है, कॉन्टिन्यू एट से डिवाइड होंगे। अब फोर, फोर, फोर एट को भी अगर एट को डिवाइड करता है तो उसके मल्टीपल को भी डिवाइड करेगा, यहाँ से सिक्सटीन को भी डिवाइड करेगा, ट्वेंटी फोर को भी है। अगर एट से डिवाइड होता है तो फोर से डिवाइड जरूरी होंगे। तो ये हमारे पास all numbers which are divisible by eight, जो एट से डिवाइड होते हैं must also divisible by four, four से भी डिवाइड होंगे। ये हमारा हुआ ट्रू, ये सही है। बड़े से डिवाइड होते हैं तो छोटे से डिवाइड अवश्य होंगे, लेकिन छोटे से डिवाइड होते हैं बड़े से डिवाइड होंगे ये कंपलसरी नहीं है।
अब हमारा H part, if a number exactly divide two numbers, मान लो फोर है, ट्वेल्व को भी डिवाइड करता है, सिक्सटीन को भी डिवाइड करता है, एक नंबर है दोनों को डिवाइड करता है। अब आगे क्या इसने, it exactly divide their sum, वो दोनों के सम को भी, यानी सिक्स टू एट और ट्वेंटी एट, इन दोनों के सम को भी डिवाइड करेगा। यस, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, इसको भी डिवाइड। अगर वो दोनों नंबर्स को अलग अलग डिवाइड करता है तो उनके सम को भी डिवाइड करेगा, उनके डिफरेंस को भी डिवाइड करेगा। अब ये हमारे पास क्या हुआ, ट्रू। अगर किसी दोनों नंबर्स को अलग अलग डिवाइड करता है तो उनके सम को भी डिवाइड करेगा। जैसे फोर है, ट्वेंटी एट को भी डिवाइड करता है, थर्टी टू को भी डिवाइड करता है, फोर सेवन जा फोर एट जा, तो उन दोनों का सम हमारे पास क्या है, टेन और हमारे पास यहाँ पे सिक्सटी। अब ये सिक्सटी, सिक्सटी को हम फोर से डिवाइड करेंगे, फोर वन जा फोर, टू रिमाइंडर जीरो, फोर फाइव जा ट्वेंटी, यानी उन दोनों के सम को भी डिवाइड करेगा। ये हमारे पास क्या है, ट्रू। अब ये है कि if a number exactly divide the sum of two number, दो नंबर के सम, यानी मान लो ट्वेल्व को फोर डिवाइड करता है, अभी किसका सम हो सकता है, ये हमारे पास एट और फोर का भी टेन हो सकता है, सम हो सकता है, ये टेन और टू का भी सम हो सकता है, ये नाइन और थ्री का भी सम हो सकता है। लेकिन हमारे पास अगर उनके सम को डिवाइड तो करता है, लेकिन जरूरी नहीं है। देखो फोर एट को और फोर को डिवाइड करेगा, लेकिन टेन और टू को डिवाइड नहीं करेगा, नाइन और थ्री को डिवाइड नहीं करेगा। यहाँ से हमारे पास ये क्वेश्चन हो जाता है false. If a number exactly divide the sum of two, दो नंबर्स के सम को तो डिवाइड कर सकता है वो, सम को तो एट और फोर ट्वेल्व सम को तो डिवाइड कर दिया, जरूरी नहीं कि वो दोनों को डिवाइड करेगा। जैसे यहाँ पे टेन और टू का जो सम है ट्वेल्व है, अब ट्वेल्व को तो डिवाइड करेगा उनके सम को तो, बट अकेले अकेले उनको डिवाइड नहीं करेगा। इसने exactly divide two number separately, separately होता है अलग अलग, क्या उनको अलग अलग भी डिवाइड करेगा, ये हमारे पास है फॉल्स, क्यों अलग अलग डिवाइड नहीं करेगा। This is your question number first. Dear students, if you like our video then like and share the video, subscribe the channel. Thank you, have a nice day.